Exercise 8 class 9 RS Aggarwal question number 16। Question number 16 का ये पहला पार्ट है। तो पहला पार्ट में कह रहा है calculate the value of x in each of the following figure. देखो हमारे पास जितने भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन में हमें x की वैल्यू ही फाइंड करनी है और कुछ नहीं करना। देखो यहाँ पर फिगर है, यहाँ पर जो ये एक फिगर दिख रहा है इसमें हमारे पास ये वाला एंगल गिवन है, ठीक है, और दूसरा हमारे पास ये वाला एंगल गिवन है, सिर्फ ये दोनों एंगल गिवन है और हमें फाइंड करना है ये वाला एंगल, ठीक है। तो इसको फाइंड करने से पहले हम लोग को फाइंड करना पड़ेगा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। अगर हम लोग इस एंगल की बात करें तो ये हमारा बन रहा है एक स्ट्रेट लाइन में, तो हमें पता है कि हम लोग इसको बहुत ही ईजिली फाइंड कर लेंगे स्ट्रेट लाइन की प्रॉपर्टी से। और वही सेम चीज इसमें भी हो रहा है कि ये भी एक स्ट्रेट लाइन में ही बन रहा है, तो ये दोनों जो एंगल होंगे इसको फाइंड करेंगे हम लोग स्ट्रेट लाइन से, ठीक है। जब हमारे पास ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिल जाएगा तो इस एंगल के लिए हम लोग लगा देंगे सम ऑफ ट्रायंगल वाली प्रॉपर्टी, तो ये भी हमें मिल जाएगा। चलो इसको हम लोग करेंगे तब हमें ये ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस एंगल की, ठीक है। तो हमारे पास गिवन है क्या, देखते हैं, लिख देते हैं यहाँ पर एंगल जो है ACD, ठीक है, वो गिवन है 120 डिग्री। अब दूसरा एंगल है वो गिवन है हमारे पास EAB, यहाँ पे लिख दिया EAB equals to है 110 डिग्री, और हमको फाइंड करना है x की वैल्यू, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो जो एंगल बन रहा है ACD, यहाँ पे लिखा एंगल ACD plus हो जाएगा इस वाले एंगल से ACB से, तो एंगल हो जाएगा ACB equals to हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। अब देखो 180 डिग्री क्यों हो रहा है, देखो हमेशा स्ट्रेट लाइन में कितने भी एंगल बनते हैं ना, उनका जो सम होता है वो होता है 180 डिग्री के बराबर। जैसे कि अभी देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर दो एंगल बन रहा है, अब इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो होगा 180 डिग्री के बराबर। अगर इसमें तीन एंगल बन रहे होते तो तीन एंगल का भी सम होता 180 डिग्री के बराबर, ठीक है। अब इसका रीजन देना पड़ेगा, तो यहाँ पर रीजन में लिख देना स्ट्रेट लाइन भी लिख सकते हो या फिर लिख दो लीनियर पेयर, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई, यहाँ पे लिख दिया लीनियर पेयर, ठीक। क्वेश्चन नंबर इसका ये हो गया। अभी तो सोल्यूशन करना है। देखो ACD जो है ना वो हमारे पास 120 गिवन है, तो 120 लिखा। अब एंगल हो गया हमारे पास ACB equals to हो गया 180 डिग्री, ठीक है। अब देखो 120 ये प्लस का इक्वल के साइड भेज देंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे 180 और ये हो जाएगा माइनस 120। अब इन दोनों को माइनस करो तो क्या आ जाएगा, इसका माइनस करने पे हमें मिलेगा 60, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 60, तो एंगल हमें मिल गया ACB, ये हो गया 60, तो यहाँ पर हमने 60 लिख दिया। अब सेम यही प्रोसेस होगा इसको फाइंड करने के लिए, क्योंकि ये भी तो एक स्ट्रेट लाइन है और स्ट्रेट लाइन में ही तो हमारे पास ये दो एंगल है ना, तो इसको हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ लिखेंगे एंगल EAB, ठीक है, प्लस कर देंगे, एंगल हो जाएगा, दूसरा एंगल है हमारे पास BAC लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा BAC equals to हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। अब इसका जो रीजन होगा ना वो रीजन बिल्कुल सेम होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर भी लिख देना लीनियर पेयर। अब EAB जो है ना वो है हमारे पास 110 का, और यहाँ पर BAC है ना वो हमें फाइंड करना है, तो BAC हमने ऐसे लिखा और यहाँ लिख दिया 180 डिग्री। अब देखो 110 प्लस का इक्वल के साइड भेज देंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो BAC equals to हो जाएगा 180 माइनस लिखा 110। अब इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमें मिल जाएगा 70, तो ये वाला भी हमको मिल गया, कौन सा, ये। अब देखो ये जो हमारे पास एक ट्रायंगल बन रहा है, ये एक ट्रायंगल यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। अब इस ट्रायंगल में हम लोग ट्रायंगल की अगर प्रॉपर्टी लगाते हैं, इसको भूल जाओगे ये भी कुछ है, सिर्फ अंदर का देखो, तो अंदर का जब देखेगा तो तुम्हें ये वाला पार्ट ही रह जाएगा, मतलब ये वाला एंगल फाइंड करना रह जाएगा। तो इसको हम लोग फाइंड कर सकते हैं एंगल की प्रॉपर्टी से, ठीक है, ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इन ट्रायंगल ABC। अब इसके अंदर जितने भी ट्रायंगल है उसको हम लोग लिख देते हैं, जैसे कि पहला ट्रायंगल हमारे पास ABC है, ठीक है, दूसरा ट्रायंगल हमारे पास है BAC, तीसरा जो ट्रायंगल है वो एंगल है, सॉरी एंगल है वो हमारे पास है BCA equals to हो जाएगा 180 डिग्री के बराबर। अब देखो ABC है ना, और जो ये B है वो हमें करना है फाइंड, मतलब ABC तो फाइंड ही करना है, यही तो X है, तो यहाँ पर X direct लिख देते हैं। अब यहाँ पर BAC हमारे पास 70 डिग्री है, और जो BCA है वो हमारे पास है 60 डिग्री, इक्वल्स टू हो जाएगा 180 डिग्री। अब जो x है x को ऐसे लिखते हैं, अब 70 और 60 इसको प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा 130 आ जाएगा, वो भी किसका, माइनस का। देखो ये हमारा प्लस का, इक्वल के साइड भेज देंगे तो ये माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर आ गया 180, ठीक है। अब इन दोनों को माइनस करो तो माइनस करेंगे तो हमें मिल जाएगा 50, तो x की वैल्यू आ गई 50, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर 16 का फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब हम लोग इसी के सेकंड पार्ट में आते हैं। अब देखो इसी का ये सेकंड पार्ट है। देखो सेकंड पार्ट में भी हमें x की वैल्यू ही फाइंड करनी है और कुछ नहीं। तो यहाँ पर जो फिगर है ना, यहाँ पर देखो ये वाला एंगल, ये एंगल और ये तीन एंगल दिए हैं। तो चलो हम लोग इसको ध्यान से देखते हैं। अगर हम लोग ये वाली लाइन भूल जाते हैं थोड़ी देर के लिए कि हमारे फिगर में है भी, तो क्या दिख रहा है, ये एक पूरा ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। और ट्रायंगल के साथ में हमें ये दिख रहा है कि एक ये कोई एंगल है, ठीक है। अगर सिर्फ इस लाइन को भूल जाएंगे तो ये एक ट्रायंगल दिखा, ट्रायंगल के साथ में ये एंगल दिखा। अब ये जो एंगल है ये हमारा है एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल जो बाहर बनता है उसको हम लोग एक्सटीरियर एंगल बोलते हैं, ठीक है। इस ट्रायंगल का है ये एक्सटीरियर एंगल, तो इसी की हेल्प से हम लोग अभी ये सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे एंगल, ठीक है, कौन सा ये वाला एंगल हो जाएगा हमारे पास ECD, ECD, ये है E है, ये C है, ये D है, ये एंगल है हमारा एक्सटीरियर एंगल। तो यहाँ लिखेंगे ECD is a exterior angle, Exterior angle of triangle ABC, ठीक है, ये हो गया। इसका मतलब हो रहा है ये जो हमारा एंगल है ये है एक्सटीरियर एंगल, और किस ट्रायंगल का है ये ABC, इस ट्रायंगल का ये एक्सटीरियर एंगल है। इतनी बात क्लियर है। अब देखो इसमें हम लोग एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी लगाते हैं। तो एक्सटीरियर एंगल क्या कहता है कि जो होता है ECD, ठीक है, वो बराबर होता है अपने अपोजिट दो एंगल के। अपोजिट एंगल एक ये है, मतलब इन दोनों के सम के बराबर होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा एंगल ABC, ठीक है, प्लस हो जाएगा एंगल BAC। इतनी बात क्लियर है। एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी कहती है कि जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो इक्वल्स होता है अपोजिट एंगल के सम के, मतलब ये दोनों अपोजिट है ना, इन दोनों के सम के हमेशा इक्वल होता है। वही चीज इसमें हमने लिख रखी है, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब देखो जो ABC है वो हमारे पास 40 डिग्री है, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख देते हैं 40, लिखा A, ये B है, ये C है, यहाँ पर हमने 40 कर दिया। प्लस जो ये BAC है, B ये है, A ये C है, ये हमारे पास 30 डिग्री, तो यहाँ पर हमने 30 लिख दिया। अब ये हो गया हमारे पास angle ECD equals to this. इन दोनों को सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा 70। तो इसका मतलब ये होगा जो एंगल है ये हमको मिल चुका है 70 डिग्री का। इतना तो हमने कर लिया। अब हमें तो फाइंड करना था ये वाला एंगल जो x था। अब देखो अगर हम लोग इसकी बात करें सिर्फ इतने ट्रायंगल की, ये जो ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल के बाहर ये बन रहा है हमारे पास एंगल, तो ये अब इस ट्रायंगल का हो गया एक्सटीरियर एंगल, ठीक है। अब एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी सेम इसमें लगाएंगे और लगाते ही ये वाला आंसर हमें मिल जाएगा। देखो यहाँ पे लिखेंगे एंगल, ये हमारे पास AED, ये है A, ये E है, ये D है, ये एक्सटीरियर एंगल है। AED is a exterior angle of triangle. अब किस ट्रायंगल का, ये है ECD, तो यहाँ लिख दिया ECD, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो इसमें हमने क्या प्रॉपर्टी बताई थी कि एक्सटीरियर एंगल के अपोजिट जो एंगल होते हैं ना उनका सम बराबर होता है एक्सटीरियर एंगल से। तो एक्सटीरियर एंगल है हमारे पास क्या इस समय, एक्सटीरियर एंगल है हमारे पास AED, वो बराबर हो जाएगा किसके, इन दोनों एंगल के सम के। तो यहाँ पर लिख सकते हैं एंगल ECD plus हो जाएगा एंगल EDC। तो यहाँ पर हमारे पास 70 है ये, और ये हमारे पास 50 है, तो इनको हम लोग ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर एंगल हो जाएगा ACD equals to हो जाएगा हमारे पास 120। तो यहाँ पर जो x है ना, x वो आ जाएगा 120। देखो AED है ये, AED equals to आ गया 120। तो इसकी जगह पे x लिख देते हैं और यहाँ पर लिख दिया 120। तो क्वेश्चन नंबर इसी के सेकंड का, क्वेश्चन नंबर 16 के सेकंड का आंसर है ये।
अब ये इसी का तीसरा पार्ट है, इसमें भी हमें निकालना है x की वैल्यू। तो बहुत ही इजी ये क्वेश्चन है। सबसे पहले देखो कहाँ पर क्या क्या गिवन है इसको चेक करो। तो यहाँ पर जो ये है ना एंगल, ये हमें गिवन है 60 और ये वाला जो एंगल है वो गिवन है 115 डिग्री और हमको फाइंड करना है एंगल x। तो इसको फाइंड करने के दो तरीके हैं। देखो सबसे पहले इससे, इसकी हेल्प से ये वाला एंगल हम लोग फाइंड कर लेंगे। क्यों? क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है और वर्टिकली अपोजिट एंगल हमेशा आपस में इक्वल होता है। तो इसका मतलब ये 60 है तो ये भी 60 हो जाएगा। अब चाहो तो इसको स्ट्रेट लाइन की हेल्प से सॉल्व कर लो या फिर इसे एक्सटीरियर एंगल की हेल्प से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। देखो एक्सटीरियर एंगल में क्या होगा कि इन दोनों का जो सम होगा वो बराबर हो जाएगा इसके, तो x हमें मिल जाएगा। और स्ट्रेट लाइन में क्या होगा कि इसको हम लोग पहले ये फाइंड करेंगे, ठीक है। इसको फाइंड करने के बाद हम लोग इसमें लगा देंगे एंगल ऑफ ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज ना, सम ऑफ ट्रायंगल की प्रॉपर्टी। तो बस उससे क्या होगा, हमें x मिल जाएगा। तो सबसे ईजी रहेगा एक्सटीरियर एंगल, तो उसी की हेल्प से हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर गिवन है हमारे पास एंगल EAF, तो यहाँ लिखा है एंगल EAF, ठीक है, बराबर हो जाएगा किस एंगल के, BAC के। तो यहाँ लिखा एंगल इक्वल्स टू हो जाएगा BAC, ठीक है। क्यों इक्वल है इसका रीजन भी देना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे वर्टिकली अपोजिट, ठीक है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। इतनी बात क्लियर है। तो एंगल हमारे पास जो था EAF ये था 60, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 60 इक्वल्स टू एंगल BAC भी हो गया हमारे पास 60, तो ये आ गया हमारे पास 60। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें लगा देंगे एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी। देखो ये एक ट्रायंगल है ये वाला, ठीक है, सिर्फ इतनी बात कर रहे हैं जिसमें हम लाइन बना रहे हैं ऊपर से भी। ये इस ट्रायंगल में ये हो रहा है इसका एक्सटीरियर एंगल, और इस एक्सटीरियर एंगल के अपोजिट एंगल कौन सा है, ये दोनों एंगल है। तो इससे हम लोग ये फाइंड कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लिखने जा रहे हैं कि एंगल जो हमारे पास है ACD वो है is a exterior angle, exterior angle of a triangle. किस ट्रायंगल का है, ये है BAC का, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब देखो एक्सटीरियर एंगल है हमारे पास एंगल ACD, वो बराबर होगा किसका, इसके अपोजिट एंगल के। तो अपोजिट एंगल ये है और ये है, तो यहां पर लिख सकते हैं एंगल ABC plus हो जाएगा एंगल BAC के। जो ABC है ना, ABC वो है हमारे पास X, और जो BAC है वो है हमारे पास 60। तो ACD हुआ हमारे पास क्या, इसको हम लोग लिख देते हैं 115, ये गिवन है, ठीक है। देखो अब जो 60 है ये प्लस का, इक्वल के साइड भेज देंगे तो ये माइनस का होगा, 115 माइनस हो जाएगा 60 इक्वल्स टू हो जाएगा यहाँ पर x, ठीक। अब इन दोनों को हम लोग करते हैं माइनस, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 55, तो यहाँ पर आ गया 55, तो x की वैल्यू हमने कर ली फाइंड। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 3 हो गया। अब इसी में पीछे जो दिया हुआ है वो है क्वेश्चन नंबर 4।
तो क्वेश्चन नंबर 4 में हमको अब फाइंड करना है फिर से x की वैल्यू। तो x भाई साहब हमारे इस बार यहाँ पर गिवन है, तो इसको हम लोग फाइंड कैसे करेंगे इसको समझो। देखो ये वैल्यू हमारे पास गिवन है, ये वाला एंगल मान लो गिवन है और ये गिवन है। अब हमें फाइंड करना है ये। अगर हम लोग इस एंगल का पता लगा लें तो इस एंगल से जहां पता चलेगा तुरंत ही हम लोग इसमें ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे तो x भी फाइंड कर लेंगे। तो ये वाला एंगल कैसे फाइंड करेंगे, देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या है, अल्टरनेट है, और अल्टरनेट एंगल हमेशा क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन में बोला हुआ है कि जो AB है ये वाली लाइन और ये वाली लाइन क्या है, आपस में पैरेलल है। जब ये पैरेलल होंगी तभी ये आपस में क्या होंगे, अल्टरनेट एंगल होंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे AB, ठीक है, पैरेलल CD, ठीक है, एंड जो ये AD जो लाइन है ना ये है ट्रांसवर्सल लाइन, तो यहाँ पे लिखेंगे AD is a transversal, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। जब ये दोनों आपस में पैरेलल हैं और ये हमारी ट्रांसवर्सल लाइन है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में होगा इक्वल। तो यहाँ पर लिखेंगे एंगल BAD, ठीक है, इक्वल्स टू हो जाएगा एंगल ADC, ये हो जाएंगे बराबर क्योंकि ये हैं हमारे अल्टरनेट एंगल, अल्टरनेट एंगल। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो BAD जो है वो है हमारा 60 है, इक्वल्स टू हो जाएगा एंगल ADC के, मतलब ये हुआ कि ये वाला एंगल भी आ गया 60। अब इतना ये भूल जाओ, दिखेगा सिर्फ ये, तो ये दिख रहा है तुम्हें एक ट्रायंगल, और ट्रायंगल की प्रॉपर्टी कहती है कि भैया कि अंदर के जितने भी एंगल होते हैं तीनों एंगल का जो सम होगा वो होगा हमारा 180 डिग्री के बराबर। तो वही चीज हम लोग अब इसमें करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे इन ट्रायंगल, ठीक है, इन ट्रायंगल कौन सा होगा ट्रायंगल, ये होगा हमारा DEC, ठीक, ये होगा एंगल DEC plus हो जाएगा एंगल EDC plus हो जाएगा एंगल हमारे पास DCE equals to हो जाएगा 180 डिग्री। अब ये 180 डिग्री क्यों होगा, इसका रीजन देना पड़ेगा। तो रीजन हमने अभी बताया था ना, सम ऑफ अ ट्रायंगल है ना, तो वही रीजन हम लोग इसमें दे सकते हैं, sum of a angles of a triangle, ठीक है। तो लिखते हैं यहाँ पर sum of the angle of a triangle, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर DEC है ना, ये हमारे पास x है, यही हमें फाइंड करना है। अब देखो EDC ये हमारे पास क्या है, ये दिया हुआ है 60 ये, और ये हमने ये भी गिवन है, ये था हमारे पास 45, इक्वल्स टू कर दिया हमने 180 के। अब इन दोनों को सम करो, इक्वल के इस साइड भेज दो तो क्या हो जाएगा, प्लस से माइनस में हो जाएगा। चलो यहाँ पर इसको सबसे पहले ऐड करते तो ये हो जाएगा 180, इसको ऐड करो तो ये 5 होगा और ये 6 4 10 हो जाएगा, तो यहाँ पर 105 आ जाएगा। अब इन दोनों को हम लोग माइनस कर देंगे तो माइनस करने पे हमें क्या मिलेगा, 75 मिल जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई 75 और यही हमको फाइंड करनी थी। तो क्वेश्चन नंबर 4 का हो गया ये आंसर। ठीक, अब हम लोग इसी का फिफ्थ पार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये हमारे पास गिवन है। अब इस फिगर में भी हमें फिर से x की वैल्यू ही फाइंड करनी है। देखो अगर इस तरह के क्वेश्चन में अगर आपको फिगर को समझना अच्छे से आ गया ना तो आप ये वाले क्वेश्चन इजीली कर पाओगे। अगर फिगर ही नहीं समझ पा रहे हो तो ये क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। चलो तो सबसे पहले हम लोग इसके फिगर को समझते हैं। तो यहाँ पर क्या है, x है, ठीक है, ये हमें करना है फाइंड। ये जो है ना ये क्या होता है, ये 90 डिग्री, अगर ये 90 डिग्री है तो भाई साहब हमारा ये भी 90 डिग्री ही होगा। ओके, इस साइड भी 90 तो ये भी 90, इतनी कॉमन सी बात है। अब देखो हमारे पास गिवन क्या, एक ये वाला एंगल गिवन है, दूसरा हमारे पास ये वाला एंगल गिवन है। ये वाले एंगल को अगर ध्यान से देखें तो हमारा ये एंगल बन रहा है इस ट्रायंगल के अपोजिट, मतलब एक्सटीरियर, मतलब बाहर बन रहा है। इस ट्रायंगल के कहाँ बन रहा है, बाहर बन रहा है। अगर इस ट्रायंगल की हेल्प से हम लोग ये वाला एंगल फाइंड कर लें और इसके जो वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल है तो ये हमें ये मिल जाएगा, और हमें पता है ये मिल गया और ये हमें पता है 90 है, तो इसकी हेल्प से हम लोग ये फाइंड कर लेंगे ईजिली। समझ में आई इतनी बात। हमें सबसे पहले क्या करना है कि इसको फाइंड करना है और इससे ही हम लोगों को ये कर देना है वर्टिकली अपोजिट, फिर इसकी हेल्प से हम लोग फाइंड करेंगे x की वैल्यू। ठीक है, तो इसको करेंगे तब जाकर हमें ये ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखते हैं कि जो हमारे पास एंगल है BEF, यहाँ पे लिखा एंगल, यहाँ कर दिया B, ये है E, ये F है, ये हमारा क्या है, ये है एक्सटीरियर एंगल। ठीक है, BEF is an exterior angle, exterior angle. ठीक है, अब किसका एक्सटीरियर एंगल है, एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्रायंगल। किस ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल है ये भी बताना पड़ेगा। तो हम लोग लिखेंगे AEF, तो यहाँ लिख दिया AEF। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो जब भी एक्सटीरियर एंगल होता है ना तो एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी कहती है कि एक्सटीरियर एंगल के अपोजिट साइड जो भी एंगल बन रहे हैं उनका जो सम होगा वो बराबर होगा एक्सटीरियर एंगल से। इसका मतलब ये हुआ जो एंगल है हमारे पास BEF, ठीक है, वो इक्वल हो जाएगा किसके, इसके, मतलब EAF के। तो यहाँ लिखा एंगल EAF plus हो जाएगा, दूसरा एंगल होगा हमारे पास AFE, तो यहाँ लिखा एंगल A, ये हो गया F, ये हो गया E। ठीक है, अब इसमें रीजन जरूर देना, रीजन में हो जाएगा एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल। ठीक है, अब देखो यहाँ पर EAF, ये है E, ये A है, ये F है, ये हमारे पास 40 है। ठीक है, और इसका तो कुछ अता पता नहीं, तो इसको ऐसे ही लिखो, तो AFE। ठीक है, और यहाँ पर जो एक्सटीरियर एंगल था वो था हमारे पास 100, तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं 100। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब देखो जो ये 40 है हमारा, ये मच्छर कहाँ से आ रहा है, वो हमारा है प्लस का, इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखते हैं 100, यहाँ लिखो 100, ठीक है। अब ये प्लस का यहाँ पर आ जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, तो 40 हो जाएगा, इक्वल्स टू कर देंगे एंगल AFE, ठीक है। अब इन दोनों को माइनस करो तो ये हो गया 60 डिग्री, इक्वल्स टू हो गया एंगल AFE, AFE कितना हो गया, ये हो गया 60 डिग्री। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 60। अब देखो ये वाला जो एंगल है ये इस एंगल के है वर्टिकली अपोजिट, और जो वर्टिकली अपोजिट होते हैं ना वो आपस में होते हैं इक्वल। तो इसका मतलब ये 60 है तो भाई साहब हमारे ये वाले भी 60 हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं एंगल, यहाँ पर हमारे पास है एंगल AFE, ठीक है, AFE बराबर हो जाएगा किस एंगल के, ये हो जाएगा CFD के, ठीक है। और क्यों बराबर होगा इसका रीजन भी देना पड़ेगा, तो रीजन में हम लोग लिखेंगे vertically opposite angle, opposite angle, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ जो हमारे पास एंगल है CFD वो हो जाएगा 60 डिग्री। अब देखो ये हमारे मिल गया है 60 डिग्री, ठीक है। अब इतना छुपा लो तो तुम्हें ये एक ट्रायंगल दिखेगा, ये वाला। तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी कहती है कि भैया इसके अंदर के जो भी एंगल होते हैं ना उनका सम हो जाता है 180 डिग्री का। तो चलो इसमें यही प्रॉपर्टी लगाते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल बन रहा है, ये ट्रायंगल बन रहा है हमारे पास FCD, ठीक है। ये हो गया हमारे पास ट्रायंगल। अब इसके अंदर कितने एंगल है, तीन है, तीनों को हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ पर है FCD plus हो जाएगा दूसरा एंगल CFD, तीसरा एंगल हो जाएगा हमारे पास FDC equals to हो जाएगा 180 डिग्री। अब रीजन देखो क्या है, रीजन तो अभी बताया था, क्या होता है, sum of the angle of a triangle, ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखो यहां पर कितने एंगल गिवन है, एक तो देखो ये वाला, ये हमें गिवन है 90। कैसे गिवन है 90, अभी देखो क्वेश्चन कह रहा है जो फिगर था, फिगर में ये जो था ना ये दे रहा था 90, अगर ये वाली साइड 90 है तो भैया ये वाली साइड भी 90 ऑटोमेटिक हो जाएगी, खुद हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये 90 तो ये भी 90। अब ये 90 है, ये 60 है, तो अब ये क्या है एक्स है, तो यहाँ पे लिखेंगे ये 90 हो गया, ये हो गया हमारे पास 60 हो गया, और ये है एक्स इक्वल्स टू हो गया 180 डिग्री। अब इन दोनों को प्लस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 150 आएगा। 150 हमारा प्लस का है, यहाँ पर इक्वल के इस साइड जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का, तो यहाँ पर लिखेंगे 180 माइनस 150, ठीक है। अब यहाँ पर x है, अब इन दोनों को माइनस करो तो माइनस करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर 30। तो x की वैल्यू हमने फाइंड कर ली 30, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर, ठीक है। तो ये हो गया 30, क्लियर हो गया इतनी बात। अब इसी का हम लोग करते हैं लास्ट पार्ट जो है 6th वाला।
अब देखो ये इसी का सिक्स्थ क्वेश्चन, ठीक है, इसमें भी हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये अगर ध्यान से देखो इस फिगर को तो तुम्हें ये दो ट्रायंगल है ना, दो ट्रायंगल को आपस में मिला दिया गया, वैसा ही कुछ दिखेगा। देखो अगर इतना छुपा लो तो एक ये ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है, अब इसको छुपा लो तो ये एक ट्रायंगल दिख रहा है, दिख रहा है ट्रायंगल। तो इन दोनों ट्रायंगल को आपस में मिला दिया गया तो ये कुछ तरह का एक फिगर बन गया। हमको फाइंड करना है ये वाला एंगल, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये वाला एंगल कर लेंगे फाइंड। फिर इस एंगल के वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल है, तो इसका मतलब होगा जो ये होगा वही ये भी हो जाएगा। जब ये मिल जाएगा, ये और ये और ये, इन तीनों का जो सम होगा वो हो जाएगा 180 डिग्री का, क्योंकि ये एक ट्रायंगल है, ठीक है। चलो अब इसको करेंगे तो ये समझ में आएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं सिर्फ इस वाले पार्ट की, ये वाले ट्रायंगल की, AEB की, ठीक है। यहां पर लिखा हमने इन ट्रायंगल ABE, ठीक, क्लियर है। हमारे पास इसमें कौन कौन से एंगल है, एक ये वाला एंगल है तो इसको बोलते हैं एंगल ए, ठीक है, और ये वाला एंगल है इसको बोलते हैं एंगल बी, और ये है हमारे पास ई है वाला, ई की जगह पे हम लोग लिखेंगे angle AEB, AEB। देखो इसको हम लोग ई इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि इसमें कंफ्यूजन हो सकती है। क्यों कंफ्यूजन हो सकती है? क्योंकि जो ये ई है ये कॉमन है, इधर का भी है इधर का भी है। तो अगर हम लोग इसको डायरेक्ट लिख देंगे ई तो भाई शायद कंफ्यूज हो जाओ, इसलिए हमने इसलिए बोला है कि AEB, ठीक है, AEB equals to हो जाएगा 180 डिग्री। अब इसका हमें रीजन भी देना पड़ेगा, तो रीजन में लिखो sum of the angle of a triangle, ठीक, इतने क्लियर हो गया। अब देखो ए और बी हमारे पास गिवन है, तो ए हमारे पास 75, बी हमारे पास 65, और ये दिया हुआ है angle AEB equals to है 180 डिग्री। अब एंगल है हमारे पास AEB, ठीक है, अब इन दोनों का सम करो तो 5 5 का आ जाएगा 0, ठीक है, और यहाँ कैरी 1 हो जाएगा और 7 14 हो जाएगा, 140 आ जाएगा। अब ये प्लस का इक्वल के साइड, तो मतलब ये हो गया माइनस का, यहाँ पर पहले से गिवन है 180, ये विराजमान है यहाँ पर, तो 180 को वैसे ही लिखा, इन दोनों को माइनस किया तो हमारे 40 भाई साहब बाहर आ गए। तो एंगल जो AEB है तो वो हो गया हमारा 40, तो ये आ गया 40। अब देखो ये हमारा एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं एंगल AEB equals to हो जाएगा एंगल हमारे पास DAEB है, ठीक है, DEC के। इसका रीजन भी देना पड़ेगा, तो रीजन में हम लोग लिख देंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल, इतनी बात क्लियर है। अब देखो जो AEB है, ठीक है, ये हमारे पास गिवन है 40, तो अगर ये 40 है तो भैया ये भी हमारे हो जाएंगे DEC, ये भी 40, इसका मतलब ये वाला जो पार्ट है ना ये हो गया 40। अब इसको छुपा लो तो ये तुम्हें एक ट्रायंगल दिख रहा। अब जो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी इसमें लगाई थी ना, ये सेम वही चीज हम लोग इसमें लगा देंगे, बस हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे इन ट्रायंगल ECD। अब इसमें हम लोग इसकी प्रॉपर्टी लगाने वाले हैं, तो यहाँ पर तीन एंगल है ना, तीनों एंगल को लिखो। तो पहला एंगल हमारे पास है DEC, DEC, ठीक है, दूसरा एंगल हमारे पास C है, तीसरा एंगल हमारे पास D है, इक्वल्स टू हो जाएगा 180 के। अब इसमें 180 क्यों हो रहा है, इसका रीजन देना, ये वाला रीजन ही यहाँ पर लिख देना, यहाँ पर, ठीक, ये वाला, ठीक है, sum of the angle of a triangle यहाँ पर लिख देना, वही रीजन है। अब देखो DEC है ना, ये हमारे पास क्या है, ये है 40, जो एंगल C है वो है 110 और जो एंगल D है वो है x, equals to हो जाएगा 180 डिग्री के। अब इन दोनों को ऐड करोगे तो ये हो जाएगा 150, 150 प्लस का आएगा, इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो हो जाएगा माइनस का, तो यहाँ पर हो जाएगा 180, भाई साहब पहले से हैं तो 150 हो जाएगा माइनस का, और यहाँ पर आ जाएगा x। अब इन दोनों को माइनस करोगे तो आ जाएगा 30, तो 30 होगा x की वैल्यू, और हमको फाइंड करना था x की वैल्यू, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 6 के सारे पार्ट यहाँ पर हो गए। I hope आपको समझ में आ रहे हैं। अगर कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछो। मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है। तो बाय बाय, टेक केयर, और देखते रहो, शेयर करते रहो, कमेंट भी करो, लाइक भी।